हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Study Gk Education. दोस्तों, बिहार में आपके डीएलएड का ऑनलाइन फॉर्म भरा जा रहा है आपका, और इसका लास्ट डेट आपको कब तक फॉर्म भरा जाएगा, लास्ट डेट के बारे में बात करेंगे। और पूरा फॉर्म आप एक ही जगह से अप्लाई कर सकते हैं, सभी डिस्ट्रिक्ट के लिए फॉर्म आप एक ही जगह से अप्लाई कर सकते हैं। वो यहाँ से the job info dot com से आप अप्लाई कर सकते हैं। आप देख रहे हैं ये वेबसाइट, इस वेबसाइट से आप बैंकिंग का जॉब, रेलवे और डिफेंस का जॉब, ये सारी जॉब यहाँ से देख सकते हैं। और हम आज बात यहाँ से करेंगे आपका बिहार में जो डीएलएड का फॉर्म भरा जा रहा है, यहाँ पे, यहाँ से हम पूरा डिटेल्स देख लेते हैं और ये किस तरह का कोर्स है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ से बात करेंगे, कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं इस फॉर्म को। देखिए, ये जो फॉर्म आपका है डाइट यानी कि district institute of education training, ये एक तरीके का डीएलएड के लिए डीएलएड के लिए ऑनलाइन फॉर्म इसमें भरा जा रहा है। और ये दो साल का कोर्स होता है जो आप एडमिशन लेके इसमें करेंगे। इस, इसका कोई एग्ज़ाम, इसमें सिलेक्शन के लिए कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, मेरिट लिस्ट पे आपका इसमें सिलेक्शन लिया जाएगा। और इसका देखिए लास्ट डेट, फॉर्म 20 अप्रैल से ही भरा जा रहा है, लेकिन लास्ट डेट मैं बता दूं कि सोलह पाँच दो हज़ार उन्नीस है लास्ट डेट इसका फॉर्म अप्लाई करने का। और जो मेरिट लिस्ट इसमें आपका बनेगा, सिलेक्शन का मेरिट लिस्ट जो आएगा वो तीस पाँच को डिक्लेयर कर दिया जाएगा, मेरिट लिस्ट अब जो आपका बन के आएगा। और फर्स्ट एडमिशन आपका सिलेक्शन लिस्ट जो जारी किया जाएगा उन्नीस से चौबीस जून के बीच में जारी किया जाएगा आपका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट कि किसका किसका सिलेक्शन हुआ है डीएलएड के लिए। और देखिए आपका इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो होना चाहिए, इंटरमीडिएट आप किए हुए हैं तो इसमें अप्लाई कर देंगे। मिनिमम यहाँ पर मार्क्स रखा गया है जनरल और ओबीसी के लिए पचास परसेंट और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे पैंतालीस परसेंट रखा गया है। और यहाँ पे एज की जो बात करेंगे, यहाँ पे मिनिमम सत्रह साल के हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, मैक्सिमम इसमें एज नहीं दिया गया है। और इसमें आपको सौ रुपया, किसी भी कैटेगरी से आप हैं तो आपको सौ रुपया यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ी, सॉरी दोस्तों सौ रुपया इसमें फ़ी आपको लगेगा, इसमें कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, इसमें आपके मार्क्स के हिसाब से इसमें सिलेक्शन लिया जाएगा। और यहाँ पे देख लीजिए district wise official website of DIET for filling online application. Online application भरने के लिए आपको यहाँ से जिस भी आप डिस्ट्रिक्ट में आप अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ से आप डायरेक्ट फॉर्म भर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए विक्रम पटना के लिए यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ क्लिक करके।
सोनपुर सारण के लिए यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे नारार मधुबनी के लिए यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पंचायती अखड़ा गया के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं टिक करके। मैं बताऊंगा कि आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे फॉर्म भरना है, कैसे पेमेंट करना है, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। सभी डिस्ट्रिक्ट के लिए यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पूर्णिया के लिए दिया है, श्रीनगर पूर्णिया के लिए यहाँ से आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ से आप सभी देख सकते हैं, मुंगेर के लिए, सीतामढ़ी के लिए, भोजपुर के लिए यहाँ से। इसके बाद यहाँ से मुजफ्फरपुर के लिए आप भर सकते हैं, भागलपुर के लिए यहाँ, नवादा के लिए यहाँ से भर सकते हैं, रोहतास सासाराम के लिए यहाँ से भर सकते हैं। यहाँ वैशाली के लिए आप कर सकते हैं, बेगूसराय के लिए, सीतामढ़ी, मधेपुरा के लिए, सिवान के लिए यहाँ से भर सकते हैं। दोस्तों अभी लिंक इसमें वेस्ट चंपारण के लिए यहाँ से लिंक अभी नहीं दिया गया है, जैसे ही दिया जाएगा इसमें अब आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। औरंगाबाद के लिए यहाँ से दिया हुआ है, किशनगंज के लिए दिया हुआ है, शिवहर के लिए दिया हुआ है, शेखपुरा के लिए दिया हुआ है, यहाँ से आप भर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा प्रॉपर कि कैसे आपको फिलअप करना है। देखिए लखीसराय का दिया हुआ है, खगड़िया का दिया हुआ है, कैमूर, बक्सर, बांका का दिया हुआ है, अररिया का दिया हुआ है। आपका वेस्ट चंपारण के लिए दिया हुआ है। नालंदा के लिए अभी अवेलेबल नहीं हुआ है लिंक, जैसे लिंक अवेलेबल कराया जाएगा आपको दे दिया जाएगा। गोपालगंज के लिए यहाँ से देख सकते हैं, आपको दरभंगा के लिए है, कटिहार के लिए भी लिंक दिया गया है। यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। और कोई भी नोटिफिकेशन आपको देखना है तो यहाँ से देख सकते हैं नोटिफिकेशन, ठीक है। यहाँ से आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं कि नोटिस में क्या-क्या दिया गया है और इम्पोर्टेंट डेट्स, और भी इम्पोर्टेंट डेट्स देखनी है आपको तो उसमें जाके आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। वेबसाइट यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं कि आपको कैसे कैसे अप्लाई करना है इसमें। यदि आपको मान लेते हैं कि यदि, यदि आपको पटना के लिए अप्लाई करना है तो इसमें आपको जाना पड़ेगा। यहाँ पे जाके क्लिक आप ऊपर में करेंगे तो आपका वेबसाइट खुल जाएगा। देखिए यहाँ से website district institute of education and training Patna, ठीक है, यहाँ से आपका वेबसाइट ओपन हो गया। और यहाँ से देखिए बन के आ रहा है एडमिशन नोटिस। यहाँ से एडमिशन नोटिस आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और यहाँ से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। और भी कोई जानकारी चाहेंगे, इसमें कोई जानकारी वैसे दिया नहीं है। यहाँ से आप चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे जाके आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपका ऑनलाइन कैसे कैसे फॉर्म भरना है ये पूरा यहाँ से डिटेल्स हम आपको बता देते हैं कि कैसे यहाँ पे फॉर्म आपको फिलअप करना है।
यहाँ से आप देख सकते हैं डाइट पटना विक्रम के लिए आप अप्लाई करेंगे तो लास्ट डेट यहाँ पे दिया हुआ है। इसमें तीन स्टेप में आपको फॉर्म अप्लाई करना है। पहले रजिस्ट्रेशन करना है, पहला स्टेप आप रजिस्ट्रेशन करेंगे यहाँ से जाके क्लिक करके। इसके बाद यहाँ से आपको दूसरा स्टेप यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट आपको सौ रुपये करना है, ठीक है, वो भी मैं बताऊंगा आपको। देखिए इसके बाद थर्ड स्टेप यहाँ पे दिया हुआ है online application form. Online application form भर के और उसका हार्ड कॉपी आपको डाक द्वारा भेजना नहीं है, ठीक है, प्रिंट आउट करके उसको आपको रख लेना है, ताकि आपकी जब आपको बुलाया जाएगा काउंसलिंग के लिए उस समय आप हार्ड कॉपी ले जाएंगे पूरे डॉक्यूमेंट के साथ। तो पहले रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, स्टेप फर्स्ट में इसको देखिए यहाँ जाकर आप क्लिक करेंगे स्टेप फर्स्ट में, तो आपका देखिए यहाँ पे खुल जाएगा इस तरह का बनके। इसमें आपको नाम लिखना है अपना, इसमें फादर नेम लिखना है, वही आपको नाम लिखना है, फादर नेम लिखना है जो मैट्रिक के सर्टिफिकेट में आपके दिए हुए हैं मार्कशीट में, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ वही यहाँ पे डालना है। इसके बाद मोबाइल नंबर डालना बहुत ही ज़रूरी है, ओरिजिनल मोबाइल नंबर डालेंगे ताकि आपके मोबाइल पे मैसेज आ सके। ईमेल आईडी आपको ओरिजिनल डालना है, यहाँ से सबमिट करना है, ठीक है। सबमिट करते ही आपके पास स्टेप टू के लिए पेमेंट के लिए यहाँ पे आपको जाना है। पेमेंट के लिए यहाँ पे जाके आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड जैसे करेंगे यहाँ पे आ जाएगा कैटेगरी चूज करने के लिए। आपको कैटेगरी यहाँ पे एप्लीकेशन, जो आपने एप्लीकेशन भरा था ऊपर में रजिस्ट्रेशन किया था, एप्लीकेशन नंबर एक मिलेगा, वो एप्लीकेशन नंबर इसमें आपको डाल देना है, ठीक है। एप्लीकेशन नंबर इसमें आपको डालना है। एप्लीकेशन नंबर डाल के आप जैसे इसको सबमिट करेंगे तो आपका कैटेगरी यहाँ से चूज करेंगे, जैसे एप्लीकेशन फ़ीस, सॉरी दोस्तों, एप्लीकेशन फ़ी के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे चूज करना है। इसके बाद यहाँ पे अपना नाम यहाँ पे चूज करेंगे, फादर नेम यहाँ पे लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, मोबाइल नंबर इसमें आप लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको मिलेगा इसमें लिखना है, इसमें सौ रुपये आपके बन के आ जाएगा, ठीक है। रिमार्क में आपको कुछ नहीं लिखना है। यहाँ पे नीचे आएंगे आप, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ नेम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे मोबाइल नंबर, यहाँ पे ये वाला कैप्चा यहाँ पर आपको भरना है। भर के यहाँ से आप सबमिट कर देंगे, ठीक है। सबमिट करने के बाद आपका पेमेंट हो जाएगा।
पेमेंट के बाद आपको पूरा डिटेल फॉर्म आपको भरना है। जो आपकी मेन फॉर्म है उसको भरना है पेमेंट के बाद। जो स्टेप देखिए यहाँ पे तीन दिया हुआ है, स्टेप तीन, ये मेन फॉर्म है, इसमें ही सारा डिटेल आपको डालना है। तो यहाँ से आप क्लिक करके फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ से फॉर्म में आपको सारी चीज़ें भरनी है। देखिए यहाँ पे आपको चूज करना है। देखिए यहाँ पे अपलोड करना है, आपको फ़ोटो अपना अपलोड करना है। सौ के बी तक साइज होनी चाहिए। यहाँ से आप चूज करके यहाँ पे भरेंगे। इसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रे अपना टेम्प्रेरी रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको मिला है रजिस्ट्रेशन करते समय वो भरेंगे। और जो पेमेंट किए हुए हैं आप, पेमेंट में आपको D U number of S B I collection का डी यू नंबर मिला होगा, इसमें आपको भरना है। इसके बाद आपको अपना चूज करना है। यहाँ पे choose subject as per intermediate में आपने क्या सब्जेक्ट लिया था वो यहाँ पे चूज करना है। मैथ लिया था, बायो लिया था, आर्ट्स लिया था, क्या लिया था, यहाँ पे आपको चूज करना है। जैसे देखिए यहाँ पे मैं बताता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में दिया हुआ है आर्ट्स और कॉमर्स, फिर दिया हुआ साइंस, ठीक है। इसमें अपना चूज कर लेंगे आप। जैसे मान लीजिए मैं चूज करता हूँ साइंस, तो इसमें साइंस आ जाएगा। कैंडिडेट नेम यहाँ पे लिखना है, फादर नेम यहाँ पे आप लिख देंगे। इसके बाद यहाँ पे mother name, date of birth डालेंगे, जेंडर यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, डिसेबिलिटी यहाँ से सेलेक्ट करना है। डिसेबल पर्सन है तो डिसेबिलिटी सेलेक्ट करेंगे, नहीं है तो नहीं, यानी डिसेबल मतलब कोई अपंगता तो नहीं आपके शरीर में। अप्लाई फॉर उर्दू के लिए यहाँ पे जो उर्दू के कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पे दिया हुआ है। यदि आप बिहार के रहने वाले हैं तो इसमें यस चूज करेंगे, और नहीं है तो नो चूज करेंगे। ये पूरे इंडिया के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। परमानेंट एड्रेस अपना डालना है, घर का एड्रेस जो है आपका इसमें डालेंगे। पिन नंबर यहाँ पे डालना है कि घर का एड्रेस का जो पिन नंबर है वो क्या है। यदि कहीं आप हॉस्टल में या कहीं रूम लेके रहते हैं वहाँ का एड्रेस इसमें डालना है आपको, वहाँ का इसमें पिन नंबर डालना है। यदि आपने ग्रेजुएशन किया है तो इसमें आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद मैट्रिक का किस बोर्ड से आप पास किए हुए हैं ये यहाँ पे आपको लिखना है। Matric board, marks base C G P A यहाँ पे आपको चूज करना है, ठीक है। यहाँ पे जाकर ऐसे चूज कर लेंगे। ये आपने जो मैट्रिक एग्जाम दिया है वो सी जी पी ए आपको मिला है या मार्क्स उसमें दिया जाता है, तो आप मार्क्स दिया जाता है तो मार्क्स वाला चूज कर लेंगे, या सी जी पी ए है तो सी जी पी ए, ज़्यादातर सी जी पी ए आपको C B S E board में दिया जाता है।
और देखिए यहाँ पे आपको सीजीपीए कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जो सीजीपीए लाए हैं उनके लिए भरना है। यहाँ पे जिनका मार्क्स दिया रहता है उनको नहीं भरना है। Full marks of matric tenth class only candidate board base of mark basis like Bihar board के लिए यहाँ पे आपको भरना है। इसके बाद यहाँ पे बिहार बोर्ड के लिए है। इसके बाद यहाँ पे देखिए जिसमें रेड कलर इसे किया गया है उसको मस्ट है भरना आपको। फुल मार्क्स इंटर में आया हुआ है तो भरेंगे यहाँ पे। ऊपर में यहाँ दसवीं का मार्क्स था, दसवीं का मार्क्स भरना है आपको। यहाँ पे ऊपर में परसेंटेज आपको डालना है, कितना मार्क्स है आपका दसवीं में वो डालना है। फिर इंटर का मार्क्स, इसमें इंटर का मार्क्स आप डालेंगे, इंटर में कितना आप ऑब्टेन किए हुए मार्क्स, कितना आपका परसेंटेज आया हुआ है, ये सारी चीज़ें इसमें डालेंगे। और देखिए मेघा मार्क्स जो आपका निकाला जाएगा वो मैट्रिक और इंटर के परसेंटेज यहाँ पे आपको के हिसाब से ही निकाला जाएगा, ठीक है। आपको अब रोल नंबर डालना है, दसवीं का रोल नंबर यहाँ पर डालेंगे, रोल कोड यहाँ पर डालना है, यहाँ पर रोल नंबर डालना है, फिर यहाँ पे बारहवीं का रोल कोड, फिर यहाँ पे रोल नंबर आपको डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है, फिर मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है आपको। यदि आपके पास व्हाट्सअप नंबर है तो व्हाट्सअप नंबर भी यहाँ पे डालेंगे, ज़रूरी है, ठीक है। व्हाट्सअप नंबर भी डालना आपको ज़रूरी है ताकि आपको सूचित किया जा सके कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। ईमेल और फ़ोन के माध्यम से ही आपको सूचित किया जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और डॉक्यूमेंट क्या होना चाहिए, देखिए फोटो कॉपी ऑफ मार्कशीट दसवीं क्लास का होना चाहिए आपका, सौ के बीच का होना चाहिए, वो आप अपलोड करेंगे। फिर यहाँ पे बारहवीं क्लास का मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करना है आपको। यहाँ पे देखिए केस ऑफ रिजर्वेशन, यदि रिजर्वेशन के केस में तो कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। यदि S T S T candidate हैं या ओ बी सी कैंडिडेट हैं या ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट हों तो यहाँ पे आपको अपलोड करना है। रेसिडेंस यहाँ पे अपलोड करना है कि कहाँ के रहने वाले आप हैं, तो रेसिडेंस यहाँ पे बिहार के रेसिडेंस यहाँ पे अपलोड करेंगे। इसके बाद यहाँ पे टिक आपको करना है घोषणा में, ठीक है। यहाँ पे आपको टिक कर देना है, यहाँ पे आपको टिक कर देना है। फिर यहाँ पे देखिए साइन आपको अपलोड करना है, अपना सिग्नेचर अपलोड करना है यहाँ पे, और वेरीफाई यहाँ पे कोड आपको अपलोड करना है, ठीक है। वेरीफाई कोड अपलोड करके ठीक है, ये जो कैप्चा है इसमें आपको डालना है। इसके बाद यहाँ से सबमिट कर देंगे आप, फाइनल सबमिशन यहाँ से आपका हो जाएगा। इसके बाद आप प्रिंट आउट इसका निकाल लेंगे, प्रिंट आउट निकाल के रख देंगे, हो गया आपका पूरा फॉर्म फिलअप हो गया। तो यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं कि ये तो आपका एक डिस्ट्रिक्ट का हो गया, ठीक है, एक डिस्ट्रिक्ट का हो गया। और भी किसी डिस्ट्रिक्ट का आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई इसमें दो राय नहीं है। सभी लोग देखिए इस वेबसाइट पर आप जाएंगे, डीएलएड में आप जाके क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर में ही इसमें दिया गया है और नीचे आपको यहाँ से आप देख सकते हैं। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से हैं आराम से इसमें अप्लाई कर सकते हैं किसी भी डिस्ट्रिक्ट के लिए। यहाँ से देख लीजिए, यहाँ से नहीं दिया गया है लिंक, यहाँ पे लिंक नहीं दिया गया अप्लाई का, क्योंकि सब अलग-अलग अप्लाई करना है। तो आपको जिस भी डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई करेंगे वहाँ से सीधे यहाँ पे लिंक आपको प्रोवाइड कराई गई है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं।